कि उसने मोहबबत में कुछ इस तरह से तोड़ा हमें कि उसने मोहबबत में कुछ इस तरह से तोड़ा हमें न खोद अपनाया ना किसी और के लाइक छोड़ा हमें बहुत बहुत शुक्रिया तो जैसे कि भाईया ने बताई दिया मिरा नाम अजे चाहर है मैं शायरियां लिखता हूँ, बोलता हूँ, कुछ प्यार की भी लिख लेता हूँ, लेकिन ज़्यादातर दिल तोड़ने वाली हैं, तो ज़रा सुनिएगा, पहले मैं कविता से स्टार्ट करता हूँ, अगर किसी ने खत लिखा होगा तो वो समझ जाएगा, तो अच्छी बा तो जिस रोज जा रही थी, सवेरे वाली ट्रेन से, उस रोज तेरे साथ बिताने को एक खाब लिखा था, और यूँ तो चैन से सोजाया करता था तेरे आने से पहले, मैंने बिचारे जुगनुओं को जगा के तुझे रात लिखा था, और तू होती तो दिखाता कि क्या है मोहबबद, कि तू होती तो दिखाता कि क्या है मोहबबद, मैंने हंसों के जोड़े को हम और आप लिखा था, कि उस रोज तूने कागज समझ फैंक दिया था अपनी खिड़की से, मैंने उसी कागज में तुम मेरे क्या हो ये राज लिखा था, मैंने तुमें एक खत लिख बहुत बहुत शुक्रिया अब को चार-पांच लाइन की शायर ही हैं उनसे शुरुबात करना चाहूंगा तो ज़रा गौर करिएगा कि वो मेरी हसी मेरी खिलकिलाहट अपने साथ ले गया हमें गले से लगा के सारे जजबात ले गया और तरस्ते रहे ताउम्र उसकी खुश् तो हम यार कोई माली मेरा गुलाब चुरा कर ले गया बहुत बहुत शुक्रिया भया तो देखे जरा महबत में लोग कैसे बन जाते हैं कि ना जाने क्यों ये महबत ऐसा बना देती है अच्छे खासों को कैसा कैसा बना देती है कुछ रहते हैं जिंदीगी भर इसके बोज तले ही और कुछ को ये बिलकुल हम जैसा बना देती है बहुत बहुत शुक्रिया चाल एक और है कि अब तो बस दर्द को ही तवज्जो दी जा रही है कि अब तो दर्द को ही तवज्जो दी जा रही है कि अब तो दर्द को ही तवज्जो दी जा रही है कि अब तो दर्द क चीन कर घर बे जुबानों का यारों अब उन्हें पिंजरे में रहने की सला दी जा रही है। बहुत बहुत शुक्रिया। हर बटवारे में हिस्से तनहाई के चुने हमने, कि किस्से महबत के अधूरे ही सुने हमने। और उसने रखा है अपनी गोद में सर हमारा। देखो नीद आने पर कैसे कैसे खाब बुने हमने। बहुत बहुत शुक्रिया। चलिए। एक और है कि रकीब के उपर मुझे रकीब बहुत पसंद है। माफ कीज़ेगा पर बहुत जादा पसंद है। तो उसी के उपर है कि एक दिन फिर ये सब कुछ नहीं रहेगा। और वो कहता तो है मुझे आज भी अपना। मगर रकीब के लोटाने पर वो मेरा नहीं रहेगा। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया। कि अब मुझे मासूमित नहीं खुद्दारियाँ पसंद हैं। किसी का एहसान नहीं अपनी जिम्मेदारियाँ पसंद हैं। हां, शायद सुनने में अजीब होगा ये सब तुम्हारे लिए भि, मगर अब मुझे लोग नहीं लोगों की मकारियां पसंद है बहुत बहुत शुक्रिया और एक है कुछ ज़ादाई प्यारी लिखी है मैंने तो ज़रा आप सब लोग गौर कीजेगा कि मैं बात अच्छी करता हूँ हाँ मैं मुलाकात अच्छी करता हूँ हाई एक लड़की है नादान सी हाँ मैं भी किसी पर मरता हूँ बेवजा है या वजा है इसमें भी कोई कि बेवजा है या वजा है इसमें भी कोई मैं उसी को खुदा मानकर उसके सजदे करता हूँ और रोज रात देखती है वो अपने चांद को मैं भी घंटों तक अपने चांद को देखा करता हूँ और एक शाम वो मिले पूछा क्या करते हो रांजा मैंने कहा मैं बात अच्छी करता हूँ मैं मुलाकात अच्छी करता हूँ बहुत बहुत शुक्रिया भे बहुत बहुत शुक्रिया कि वो समझती है खुद को नाकाबिल, मैं भी उसे अपनी कमियां गिनाया करता हूं और जब भी जिक्र होता है मेरी पसंद का, मैं उसे अक्सर आइना दिखाया करता हूं कि जब भी जिक्र होता है मेरी पसंद का, मैं अक्सर उसे आइना दिखाया करता हूं और ना पसंद है उसे मेरा उसकी जुल्फ़ों को बिखेरना भी कि ना पसंद है उसको मेरा उसकी जुल्फ़ों को बिखेरना भी मैं जान पूछ कर उसे यूही सताया करता हूं और जब भी चिडाते हैं यार मुझे उसके नाम से मैं भी मन ही मन मुस्काया करता हूँ है एक लड़की है नादान सी है मैं भी किसी पे मरता हूँ और जब भी पूछता है कोई हाल मेरा वो पगली कहती है मैं बात अच्छी करता हूँ हामें मुलाकात अच्छी करता हूँ बहुत बहुत शुक्रिया एक शाहरी है इसके साथ मैं खतम करूँगा अपनी परफॉमेंस कि मेरी तो हर दुआ में बस उसकी ही अबादत है कि मेरी तो हर दुआ में बस उसकी ही अबादत है वो मुस्कुराती रहे बस इतनी सी चाहत है कि मेरी तो हर दुआ में बस उसकी ही अबादत है बोड़ बोड़ शुक्रिया